अगर मैं आज कहूं गुड फ्राइडे तो कहीं से गलत नहीं होगा। बहुत सारे ट्रेडर इन्वेस्टर को रात में नींद भी नहीं आई होगी, इतनी अच्छी तेजी देखी गई। यूएस मार्केट में लास्ट ढाई साल की सबसे बड़ी तेजी, Dow Jones चार परसेंट ऊपर, S and P five percent, Nasdaq सात परसेंट से ज्यादा की तेजी और एसजीएक्स निफ्टी भी तीन सौ पॉइंट से ज्यादा ऊपर है। भैया हुआ क्या? तो रीजन ये है कि महंगाई घटकर आई है। देखो 8.2 परसेंट पे थी, उम्मीद क्या था 7.9 आएगा, बट आया कितना 7.7, यानी उम्मीद से भी बेहतर आया। अब इससे फायदा क्या होगा? उम्मीद ये माना जा रहा है कि फेड इंटरेस्ट रेट जो लगातार बहुत तेजी से बढ़ा रहा था, अब वो विचार करेगा कि चलो 75 बीपीएस नहीं 50 बढ़ा लेते हैं। तो ये वो चीजें हैं जो मार्केट पे इंपैक्ट डालेंगी। वहीं पर कल रात में निफ्टी का लेवल जो मैंने एज it is दिया था अठारह हजार साढ़े तीन सौ, एक ब्रेकआउट लेवल है। बैंक निफ्टी का बयालीस हजार के ऊपर का ब्रेकआउट लेवल है, वो एज it is valid है। उसके अलावा जो स्टॉक के लेवल दिए हैं वो एज it is valid है, चाहे वो एच डी एफ सी हो, हीरो मोटो हो, एल्कॉन हो, जुबिलेंट इंग्रीविया हो, तो कहीं कोई टेंशन नहीं है। अब आप गौर करो, स्टॉक सिलेक्शन कितना आसान है, मार्केट गैप अप खुल रहा है तो भी तकलीफ नहीं है। और कल भी मैंने कहा था निफ्टी का कल का लो भूलना नहीं। तो सेम चीजें मार्केट कैसे भी रिएक्ट करे, यही होती है रियल टेक्निकल एनालिसिस, जहां इंसान कॉन्फिडेंस के साथ काम करता है, उसे डर नहीं लगता है। और ये कॉन्फिडेंस हर एक ट्रेडर के होना अंदर जरूरी है, क्योंकि आपके अंदर जब कॉन्फिडेंस होता है ना, क्योंकि एजुकेशन की पावर, तो हम किसी से डरते नहीं, हम लड़ जाते हैं कि ये कॉन्फिडेंस है क्योंकि मेरी नॉलेज है। ये नॉलेज होने के बाद इंसान एक लॉट नहीं दस लॉट में भी बिंदास ट्रेड कर सकता है। तो स्वागत है, और कोई भी दिक्कत हो तो nine seven zero eight zero nine four three two one पे कॉल कीजिए और मौका जाने मत दीजिए, क्योंकि सीखेंगे तो कमाएंगे और कमाएंगे तो एंजॉय करेंगे। तो स्वागत है आपका हमारी मास्टर क्लास में।